महांत संगीतकार रोशन के पोते नाम रितिक रोशन जन्म 10 जन्वरी सन 1974 में हुआ पिता राकेश रोशन और मा पिंकी रोशन रितिक रोशन के नाना जी जे उम प्रकाश जाने मानिन निर्माता निर्देशक रहे ये बात भी कमाल की है कि पिता राकेश रोशन के घर का नाम है गुड़ू और रितिक रोशन को नाम दिया गया डुगू तो गुड़ू डुगू डुगू गुड़ू घर में ही है रितिक रोशन के नाना जे उम प्रकाश ने ये जिम्मदारी ली कि मात्र छे बरस की उम्मर में ही रितिक सिल्वर स्क्रीन पे नजर आए ये थी सन 1980 की फिल्म आशा और ये सीन भी इस तरह से लिया गया था रितिक को इसके बारे में मालूमी नहीं था ये डांस करते रहे औ और चुप-चाप कैमरामेन इनने रिकॉर्ड करता रहा ऐसा माना जाता रहा ये फिल्म की खुशकिस्मितिक ये लिकिया जाता था रितिक को हर फिल्म का लखी मैसक प्माना गया लेकिन डायलोग बाजी का मौका इन्हें मिला जो उम्रकाश साहब की फिल्म भगवान दाद है कि इन्होंने अपनी पढ़ाई बॉंबे स्कॉटिश स्कूल से की बात में सिद्धम कॉलेज तक ये पहुंच गए यहां पे इन्होंने कॉमर्स के डिगरी हासिल की ये बात भी गौर करने लायक है यूं तो इनके परिवार में एक से बढ़कर एक टैलेंट है जाहे पित हुई उसके बाद रिभी रोशन का आपमे विश्वास वापस आया रिवन प्था की यूनिट के साथ जुड़ गए रिचिक रोशन ने एक लंबा समय गुजारा राकृश रोशन की फिल्म्स के निर्मान के دورान रितिक रोशन ने अपना खासा समय बिताया राकिश रोशन को असिस्ट करके जैसे कि फिल्म कोईला और करन अर्जुन उसके बाद रितिक रोशन को लॉंच किया गया फिल्म थी कहूना प्यार है राकिश रोशन पे खासी जिम्मेदारी थी और तनाव भी बहुत ज्यादा एक नया लड़का और नई लड़की अमीशा पटेल राजेश रोशन ने जबरदस संगीत दिया रितिक रोशन ने जबरदस डांस दिखाया अमीशा और रितिक की जोड़ी को खुब पसंद किया गया और राजेश रोशन ने जिस तरहां से फिल्म को संभाला ये फिल्म बॉक्स आफिस पर सूपर डूपर हिट साबित होई और पदा चल गया कि आ गया है एक नया सूपर स्टार जो नाच भी सकता है, मार धाड़ भी कर सकता है रोमैंटिक सीन हो या वर एमोशनल हर जगा ये गहरी चाप छोड़ता है लितिक रोशन ओवरनाइट स्टार तो बने उसके बाद इनकी जीवन में रोमैंस भी आया बड़े मुश्कल से लितिक रोशन ने अपने मन की बात मुश्यूर मारोफ वैक्टर संजे खान की बेटी सुजैन खान से कही बाद मानी गई और इन दोनों की शादी हो गई इस शादी से इने दो बेटे हुए रेहान जिसका जन्म 2006 में हुआ और रिधान जो 2008 में जन्मा रितिक रोशन के जीवन में अजीब और गरीब चीज़े होती रही है जैसे की जन्म से ही इनके दाएं हाथ में दो अंगुठे है प्यार जीवन में आया, शादी हुई, बच्चे भी हुए और उसके बाद तलाह भी हो गया जहां एक तरफ कहा जा रहा था रितिक रोशन वन फिल्म बंडर है, वहीं पर जब फिल्म आई कोई मिल गया तो सब मान गए कि फिल्म इंडस्ट्री में अगर कोई संपून भी नेता है तो वो है रितिक रोशन यकीनन भारते सिनेमा के अतिहास में कई नए पन्ने जोड़ दिये हैं इस जबरदस सुपरस्टार ने जिसका नाम है रितिक रोशन